पटना में वार्ड सचिवों पर लाठीचार्ज, कई वार्ड सचिव घायल हो गए, पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। लगातार तेरह दिनों से शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे वार्ड सचिव क्यों उग्र हो गए? आखिर उनकी मांग क्या है और सरकार को सामने आकर बात करने में क्या परेशानी? क्यों वार्ड सचिवों को इस तरह से पीटा जा रहा है और वार्ड सदस्य क्यों नहीं चाहते हैं, उनके समर्थन में क्यों नहीं उतर रहे हैं? हालांकि दबी जुबान से वार्ड सदस्य कहते हैं कि हम वार्ड सचिव बदल देंगे, सरकार न खुलकर बोलती है न खुलकर कोई आदेश जारी कर रही है। और पटना में जो भी कल घटना हुआ है बहुत ही दुखद हुआ है। इस तरह की घटना नहीं होनी चाहिए, चाहे वो पुलिसकर्मी घायल हुए हों, चाहे वार्ड सचिव घायल हुए हैं। कहीं से भी खून गिरना बिल्कुल लोकतंत्र के विरुद्ध विरुद्ध है और अपना हक मांगना, प्रदर्शन करना तो लोकतंत्र की खूबसूरती है। लोकतंत्र की यही अधिकार के कारण सारी दुनिया लोकतंत्र अपनाती है। तो हम नजर आज डालेंगे दोस्तों कि आखिर पटना में हुआ क्या, मामला बिगड़ा कैसे। लेकिन उससे पहले मैं अपना परिचय दे दूं। नाम है मेरा अभय कुमार, आप देख रहे हैं thoktantra. ठोकतंत्र में हम इसी तरह के ज्वलंत मुद्दे पर चर्चा करते रहते हैं। तो आज हम वार्ड सचिवों के प्रदर्शन के बारे में चर्चा करेंगे दोस्तों। तो पटना में वार्ड सचिवों ने भाजपा ऑफिस को घेरा, लाठीचार्ज पथराव में 25 घायल, अखबारों की यह सुर्खियां हैं। पांच घंटे तक हुआ हंगामा, पुलिस के कई जवान हुए भी चोटिल हुए हैं। तो पहले हम आपको बता दें कि आज तेरह से बारह दिनों तक लगातार वार्ड सचिव पटना में धरना दे रहे थे, अपने मांगों के लिए अब प्रदर्शन कर रहे थे, शांतिपूर्ण धरना कार्यक्रम चल रहा था। उनकी मांग यही थी कि सरकार की कोई एक प्रतिनिधि आकर हमसे बात करे, हमारी बातों को सुने और जो हमारी मांग है उसे सुने, आश्वासन दे, मांग नहीं मानना हो यह भी बता दे, मानना हो यह भी बता दे, लेकिन कुछ तो आश्वासन मिलना चाहिए। लेकिन मामला जब कोई नहीं आया तो यही जो भीड़ था वार्ड सचिवों का, जो हुजूम था, वह उनका सब्र टूट गया। हालांकि बीच में उन्हें पप्पू यादव का साथ मिला, तेजस्वी यादव का साथ मिला और चिराग पासवान का भी साथ मिला और विपक्ष भी उनके मांगों का समर्थन किया था। इससे उनका हौसला और बढ़ गया, लगातार प्रदर्शन करने के मूड में थे, लेकिन कोई सरकारी नुमाइंदा उनसे मिलने तक नहीं आया। तो ये कुछ कर गए भाजपा कार्यालय की तरफ कि आज मंत्री जी से खुद, जब मंत्री जी नहीं आ रहे हैं तो मैं जाकर खुद मिल मिल लेता हूं। देखते हैं क्या खबर निकलकर सामने आई कि पांच साल से वार्ड सचिव के पद पर काम करने पर रकम नहीं मिलने और इस वार्ड इन वार्ड सदस्यों को सचिवों को हटा देने के विरोध में हजारों वार्ड सदस्य सचिवों ने सोमवार को भाजपा का प्रदेश कार्यालय का घेराव कर दिया।
जब कोई मिलने नहीं आया तो भाजपा प्रदेश कार्यालय का घेराव कर दिया। कार्यालय के गेट से लेकर सड़क पर बैठ गए और जमकर हंगामा और नारेबाजी करने लगे। सूचना मिलने के बाद पुलिस प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची। प्रदर्शनकारी पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी से भेंट करने पर अड़े हुए थे। सम्राट चौधरी जी से बातचीत करना चाहते थे। उन्हें समझाया गया कि गया कि आप लोग गर्दनी बाग धरना स्थल चले जाएं, वहां वहां बातें हो जाएगी, पर ये लोग मानने को तैयार नहीं थे। करीब पांच घंटे तक ये लोग वहां पर जमे जमा रहे। हालत बेकाबू होते देख पुलिस ने वाटर कैनन से पानी की बौछार शुरू कर दी। उसके बाद हंगामा कर रहे करीब पांच हजार वार्ड सचिवों ने पथराव कर दिया, पथराव शुरू कर दिया। उसके बाद पुलिस ने लाठीचार्ज कर दिया। करीब दो दर्जन पुलिस व प्रदर्शनकारी घायल हो गए, चोटिल हो गए। देखिए मामला क्या, गर्दनी बाग में 10 से 12 दिनों तक तो ये धरना दे ही रहे और यहाँ यहाँ आने के बाद ही पहले बताया जा रहा है कि आप फिर गर्दनी बाग जाइए, वहां आपसे बात हो जाएगी, वहीं से बात हो जाएगी। हम आपको पूरी घटनाक्रम पहले बताते हैं। शुरुआत वहां से हुई कि पहले पटना जब लोग पहुंचे, वार्ड सचिव लोग पहुंचे तो जदयू कार्यालय के सामने धरना दिया। एक दिन वहां डेरा डाला। आधी रात को वहां से उन्हें खदेड़ दिया गया, जदयू कार्यालय के सामने से खदेड़ दिया गया। वहां से भागे भागे लोग गर्दनी बाग में आए। गर्दनी बाग में जैसे तैसे उन्होंने धरना का कार्यक्रम शुरू किया। कम संख्या में पहले शुरू किया और मुश्किल से उस समय संख्या 500-600 हो रही होगी। उसके बाद धीरे धीरे जब वार्ड सचिवों की संख्या बढ़ने लगी, दिन भी बीत रहे थे, विपक्ष का साथ भी मिल रहा था और जो चिट्ठी से स्पष्ट नहीं हो रहा था, सरकार का कोई नुमाइंदा बात नहीं करने पहुंच रहा था। जब संख्या बढ़ी तो इन लोगों ने प्लान बनाया कि हम चक्का जाम करेंगे, लेकिन चक्का जाम करने से पहले मंत्री जी से मिलना चाहते थे। मंत्री जी आ नहीं रहे थे और इतनी संख्या में उनके ऑफिस में जा नहीं सकते थे। सबसे आसान इनको लगा कि हम भाजपा कार्यालय चले जाते हैं, वहीं पर मंत्री जी से मुलाकात हो जाएगी। भाजपा कार्यालय जब पहुंचे तो वहां पर गेट से लेकर, चूंकि इनकी संख्या 5000 तक थी, गेट से लेकर सड़क तक बैठ गए। अब इसकी सूचना जो भाजपा कार्यालय जो प्रशासन है वह सूचना प्रशासन को दिया। पुलिस पदाधिकारी आए, पहले समझाने का प्रयास किया और उन्हें कहा कि आप गर्दनी बाग जाइए, लेकिन वार्ड सचिव यह मानने के लिए बिल्कुल तैयार थे, कतई तैयार नहीं थे कि हम फिर गर्दनी बाग में लौटेंगे, क्योंकि जब हम दस दो दर्जन दिनों से बारह दिनों से वहां धरना दे रहे थे, सरकार का कोई नुमाइंदा मिलने तक नहीं आया, पूछने तक नहीं आया। इस कड़ाके की ठंड में छोटे छोटे बच्चों के साथ महिलाएं बैठे हुए थे, बुजुर्ग बैठे हुए थे, ना खाने का ठिकाना न रहने का ठिकाना। ऐसी परिस्थिति में जब सरकार का कोई नुमाइंदा मिलने नहीं आया तो इसकी क्या गारंटी है कि जब फिर हम गर्दनी बाग चले जाएंगे तो वहां हमसे मिलने कोई आएगा। वार्ड सचिव अड़ गए। उसके बाद जैसा होता है पुलिस पुलिस ने आरोप लगाया कि पथराव शुरू कर दिया है वार्ड सचिव, और वार्ड सचिव ने आरोप लगा रहा है कि पहले हमारे लाठीचार्ज हुआ है। जो मामला खैर जो भी हो, लेकिन नुकसान पुलिस को भी हुआ और वार्ड सचिवों को भी हुआ। सरकार इसको इस नुकसान तक पहुंचने का नौबत क्यों देती है? सरकार चाहती तो वार्ड सचिवों के सामने आकर समझाने का प्रयास कर सकती थी, मंत्री जी आकर समझाने का, उनका कोई नुमाइंदा आने का प्रयास कर सकता था कि आप जाइए, आपकी मांगों पर विचार किया जाएगा, तो यह नौबत टकराव की नौबत नहीं आती। खैर वार्ड सचिव अभी भी पटना में डटे हुए हैं। अब नजर डालते हैं कि वार्ड सचिवों का मांग क्या है और पूरा मामला क्या है। तो आपको हम बता दें कि पूरे बिहार में एक लाख चौदह हजार वार्डों में वार्ड सचिवों की नियुक्ति की गई थी। उनकी नियुक्ति तैनाती वर्ष 2016 में किया गया था। मैट्रिक पास में से वार्ड सचिव का चयन किसी भी तरह का मानदेय नहीं, किसी भी तरह का मानदेय उनको अभी तक नहीं दिया गया। हालांकि आश्वासन तो दिया गया है कि मानदेय मिलेगा। जब इनका चयन हुआ था तो खास करके नल जल योजना सात नली गली योजना के लिए हुआ था कि अच्छे से काम देखेंगे, क्योंकि आरक्षण के युग में बहुत सारे जो वार्ड जो अध्यक्ष हैं, जो वार्ड सदस्य हैं, पढ़े लिखे भी नहीं हैं, और उनको एक सहयोगी के रूप में काम करने वाला एक सचिव मिल जाएगा। दो सालों तक के अनुबंध था। दो साल जो नियमावली है उसमें लिखा हुआ है कि दो साल के बाद फिर से जो क्रियान्वयन समिति है उसका रिकंस्ट्रक्शन करना था, लेकिन उसमें पदेन सदस्य को छोड़कर पदेन सदस्य माना गया था तीन लोगों को, वार्ड सदस्य को, पंच को, उस वार्ड के पंच को और वार्ड सचिव को। लेकिन अभी जो चुनाव होने के बाद में पंच और जो कार्यकाल समाप्त हो गया तो वार्ड सदस्य का भी कार्यकाल खत्म हो गया, पंच का भी कार्यकाल खत्म हो गया, तो उनका पद रिक्त हो गया। उसके बाद चिट्ठी निकाली है जाती है कि 15 जनवरी तक ये जो क्रियान्वयन समिति है उसको पूर्ण कर लिया जाए, लेकिन उसमें एक लाइन यह जोड़ दिया जाता है कि वार्ड सदस्य, पंच और सचिव समेत, सचिव का भी नाम जोड़ लिया जाता है। यहीं से गलतफहमी पैदा हुई और उसके बाद वार्ड सचिव जो है आनन फानन में रातों रात पटना पहुंच गए अपनी मांगों को मांगने, प्रदर्शन करने। लेकिन उनको उनके साथ जो कल हुआ है, जो कल घटना घटी है, सोमवार को घटना घटी है, यह बहुत ही बर्बरतापूर्ण है। न पुलिस पदाधिकारियों पर पथराव होना चाहिए था, न वार्ड सचिवों पर लाठीचार्ज होना चाहिए था। पंचायत वार्ड सचिव संघ के मुताबिक मुख्य मांगे थी कि नए सिरे से वार्ड सचिव का नहीं हो गठन, उन्हें ही फिर से काम करने दिया जाए, वह काम के हिसाब से उचित मानदेय निर्धारित किया जाए। हालांकि मुख्यतः तीन मांगे हैं, अब चौथा मांग भी जुड़ गया है। तीन मांगे हैं।
कि उन्हें जो भी काम कर रहे हैं उसका मानदेय मानदेय दिया जाए, अस्थायी किया जाए, बार बार बदला नहीं जाए, अस्थायी किया जाए साठ सालों तक, और सरकारी कर्मी का दर्जा दिया जाए। अभी फिलहाल चौथा मांग यह हो गया है कि जो चिट्ठी निकाली गई है उसे वापस लिया जाए, नहीं तो उस चिट्ठी में सुधार किया जाए, वार्ड सचिवों का नाम हटाया जाए। तो दोस्तों इस तरह से मामला उलझता जा रहा है, सुलझने का नाम नहीं ले रहा है। कुछ लोग कहता है कि एमएलसी चुनाव तक यह मामला चलेगा, कोई कहता है कि नहीं वार्ड सचिवों का चयन उस तरह से हुआ ही नहीं था, इनको हटा दिया जाएगा, और कोई कहता है कि किसी भी कीमत पर वार्ड सचिवों को नहीं हटाया जा सकता है। मामला खैर जो भी हो, यह तो काम पंचायती राज विभाग और सरकार का है। इस मामले को जल्द से जल्द समाप्त करे और वार्ड सचिवों के साथ सहानुभूतिपूर्वक बात करे, आखिर उनकी समस्या क्या है। आखिर कोई चालीस, जब चार साल पांच साल का काम कर लिया है तो फिर किसी काम लायक रहेगा नहीं। और वैसे भी अगर वार्ड सचिवों का कहना है कि अगर फिर से क्रियान्वयन समिति का गठन करना है जिसमें सचिव भी रहेगा, तो इसका मतलब है कि वार्ड में सचिव की जरूरत है। जब सचिव की जरूरत है तो पहले से हम नियुक्त हैं, तो फिर हमें क्यों नहीं, दूसरे को क्यों रखा जाएगा। तो इस तरह से मांगों के लेकर वार्ड सचिव लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, लगातार धरने पर है। अभी उनका अगला कार्यक्रम क्या होता है, जो कि चक्का जाम का और गांधी मैदान में प्रदर्शन का जो भी निर्णय आता है, मैं एक एक पल की रिपोर्ट आपको देते रहूंगा। तो दोस्तों वार्ड सचिवों के से जुड़े आज के खबर में बस इतना ही। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।